hello friends, आज मैं आपको double shade cutwork sleeves design बनाना बताऊंगी। तो देखिए, सबसे पहले हम पेपर कटिंग करेंगे। तो हमने यहाँ पर पेपर लिया है और जो भी हमारा मेज़रमेंट है उस हिसाब से हम पेपर कटिंग कर लेंगे। पहले जैसे हम नॉर्मल ब्लाउज में स्लीव्स की कटिंग करते हैं, सेम उसी तरीके से हमको यहाँ पर स्लीव्स की कटिंग करनी है। तो स्लीव्स की लंबाई रखनी है यहाँ पर फोर इंच, आप इससे कम या ज़्यादा भी ले सकते हो। तो हमने लंबाई की मार्किंग फोर इंच पर की है और अब यहाँ पर एक सीधी लाइन बना देंगे। तो जो भी हमारा मेज़रमेंट है उसी हिसाब से यहाँ पर स्लीव्स की कटिंग करनी है। स्लीव्स का जो राउंड है वह है seven inch plus two inch extra margin के लिए लेंगे। अब दोनों लाइन के बीच में स्केल को रखेंगे और इस टाइप से लाइन बना देंगे। ऊपर से हम केफ हाइट लेंगे सवा दो इंच, क्योंकि यहाँ पर स्लीव्स की लंबाई ज़्यादा नहीं है इसलिए यहाँ पर केफ हाइट कम ही लेनी है। अब इसे ऊपर की साइड में इस टाइप से तिरछा करके मिला देंगे और यहाँ पर हल्का सा राउंड शेप बना देंगे। अब देखिए, इस टाइप से दोनों मार्किंग को मिला देंगे और यहाँ पर हम हल्की सी गोलाई देंगे। तो इस टाइप से हमारी शॉर्ट स्लीव्स की मार्किंग हो गई है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। सेंटर पर कट्स लगाएंगे और फ्रंट साइड में छटाई के लिए शेप बना लेंगे और इसकी भी कटिंग कर लेंगे। अब देखिए, इसी के बराबर हमको जो मेन फैब्रिक है वह कट कर लेना है। जो भी हमारे ब्लाउज का मेन फैब्रिक है वह इस स्लीव्स के बराबर कट कर लेना है। तो देखिए, मैंने यहाँ पर मेन फैब्रिक भी कट कर लिया है और अब हमको लाइनिंग पीस कट करना है। तो लाइनिंग पीस को आपको टू इंच नीचे की साइड से बढ़ाकर एक्स्ट्रा रखना है और इस स्लीव्स को ऊपर से बिल्कुल बराबर रखना है और नीचे से लाइनिंग पीस को टू इंच इतना बढ़ाकर रखना है। तो मेन फैब्रिक को तो हमने बिल्कुल बराबर कट किया है और लाइनिंग पीस को टू इंच बढ़ाकर कट किया है। तो इस टाइप से हमने दोनों की कटिंग कर ली है। अब यहाँ पर मैंने पेपर कैनवास की दो पट्टियाँ कट की है टू इंच चौड़ाई की और लंबाई में स्लीव्स की फिटिंग के बराबर ही रखना है। अब पट्टी पर हाफ इंच पर एक लाइन बनाएंगे इस टाइप से सीधी। अब इस लाइन से हम पौने एक इंच पर मार्किंग करेंगे ज़ीरो पॉइंट सेवन इंच पर।
और यहाँ पर एक सीधी लाइन बना लेंगे।
तो फ्रेंड्स, आज आपके प्यार और सपोर्ट की वजह से Gauri Rawal की professional stitching चैनल पर टेन के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए हैं। उसके लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।
अब आपको कुछ भी छोटी साइज़ का राउंड शेप लेना है और इस टाइप से दोनों मार्किंग के बीच में कटवर्क का डिज़ाइंस बना लेना है। देखिए इस टाइप से बिल्कुल मार्किंग से मिलाते हुए रखेंगे और पूरी पट्टी पर इसी टाइप से डिज़ाइंस बनाकर रेडी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, जैसे मैंने एक पट्टी पर डिज़ाइन बनाकर कट किया है, सेम उसी पट्टी से आप, आप उसी टाइप से आपको दूसरी पट्टी पर भी यह डिज़ाइन बनाकर कट कर लेना है। और कटिंग करते टाइम भी आपको ध्यान रखना है कि हमने सेकंड वाली मार्किंग तक ही कट करना है और सभी साइज़ को बिल्कुल बराबर रखना है, कम ज़्यादा कटिंग नहीं करनी है। तो देखिए सेम इसी तरीके से आप दूसरी वाली पट्टी पर भी यह डिज़ाइन बनाकर रेडी कर लीजिए। देखिए इस पट्टी को अब लाइनिंग पीस के ऊपर चिपका लेना है, साइड से हाफ इंच इतना एक्स्ट्रा फैब्रिक रखना है। तो लाइनिंग पीस पर चिपकाने के बाद इसे हम मेन फैब्रिक पर रखेंगे इस टाइप से और सिलाई चलाकर अटैच कर लेंगे। तो पहले किनारे पर सीधी सिलाई चलाकर इस पट्टी को अटैच कर लेना है। अब डिज़ाइंस के पास पास सिलाई चलाएंगे। तो जैसे हमने पेपर कैनवास की कटिंग की है तो बिल्कुल सिलाई पेपर कैनवास के पास पास चलानी है, पेपर कैनवास के ऊपर नहीं चलानी है सिलाई। और जैसा हमने शेप कट किया है इस उसी शेप में हमको पूरी सिलाई चलानी है। तो देखिए इस टाइप से घुमा घुमा कर अच्छे से कॉर्नर बनाते जाएंगे और पूरी डिज़ाइंस पर सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाने के बाद इसी शेप में हम इसकी कटिंग कर देंगे।
तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।
अब कॉर्नर पर अच्छे से कट्स लगा लेंगे। ऊपर की साइड में भी हल्के हल्के से कट्स लगा लेने हैं, सिलाई को कट नहीं करना है। अब पट्टी को पीछे की साइड में फोल्ड करेंगे। अब इस पर प्रेस चला लेंगे तो यह डिज़ाइन अच्छे से सेट हो जाएगी।
तो देखिए हमने यहाँ पर प्रेस चलाकर अच्छे से सेट कर लिया है। अब यहाँ पर एक पट्टी कट करनी है लाइनिंग पीस की और जिस भी कलर का कंट्रास्ट शेड देना है उस कलर की एक पट्टी और कट कर लीजिए। तो हमने यहाँ पर दोनों पट्टियाँ कट कर ली है और इसकी चौड़ाई लगभग थ्री इंच रखनी है। अब कंट्रास्ट कलर की पट्टी को उल्टा करके रखेंगे और इस पर लाइनिंग पीस की पट्टी को अटैच कर देंगे। देखिए सिलाई चलाकर हमने दोनों पट्टियों को अटैच कर लिया है और एक्स्ट्रा फैब्रिक की कटिंग कर दी है। अब हमने जो लाइनिंग पीस पर स्लीव्स की कटिंग की थी, हमने नीचे की साइड से टू इंच बढ़ा कर लिया था। तो इसके बॉटम पर भी अब पेपर कैनवास की शेप को प्रेस से अच्छे से चिपका देना है। प्रेस से चिपकाने के बाद देखिए इस टाइप से रखेंगे कंट्रास्ट कलर की पट्टी के ऊपर और सीधी सिलाई चलाकर दोनों को अटैच कर देंगे। अब यहाँ पर भी हम सेम पहले की तरह ही डिजाइन्स के पास-पास सिलाई चलाएंगे। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को इस टाइप से कट कर देंगे इसी शेप में। सेंटर पर कट्स लगा लेंगे और इसे भी फोल्ड कर देंगे। प्रेस चलाकर अच्छे से सेट कर लेंगे। तो देखिए हमने प्रेस चलाकर अच्छे से सेट कर लिया है। अब इसके ऊपर हम मेन फैब्रिक को रखेंगे इस टाइप से, डिज़ाइंस को अच्छे से मैच करते हुए। देखिए कॉर्नर से जो ऊपर वाले कटवर्क का सेंटर पॉइंट मिलाकर रखना है इस टाइप से और पिन से अटैच कर लेंगे और साइड में हम पूरी स्लीव्स पर सिलाई चलाकर अटैच कर लेंगे। देखिए अब यहाँ से इस टाइप से ओपन है तो यहाँ पर हम हल्का हल्का सा ग्लू लगाएंगे अंदर की साइड में।
और यहाँ पर हम इसको अच्छे से चिपका लेंगे। अगर आपके पास ग्लू नहीं है तो आप ऊपर की साइड में एक सिलाई चलाकर भी अटैच कर सकते हो। तो डिज़ाइंस के पास पास आप सिलाई चलाकर भी अटैच कर सकते हो। अब हमने जो पेपर कटिंग की थी उस स्लीव्स को हम इसके ऊपर बिल्कुल मिलाकर रखेंगे और इसी के बराबर हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। तो जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है साइड से सभी को कट्स कर देंगे और जो भी हमारी पेपर कटिंग के बराबर हमने स्लीव्स की लंबाई रखनी है तो उसी के बराबर हमने यहाँ पर कट कर लिया है। सेम इसी तरीके से आप दूसरी स्लीव्स पर भी यह डिज़ाइन बनाकर रेडी कर लीजिए। तो देखिए एक में मैंने यहाँ पर ग्लू लगाकर चिपकाया है और अगर आपके पास ग्लू नहीं है तो आप इस टाइप से डिज़ाइन के पास पास सिलाई चलाकर भी दोनों को अटैच कर सकते हो। तो यह हमारा sleeves designs बनकर रेडी हो गया है और पीछे की साइड से भी यह बहुत ही फिनिशिंग के साथ बनकर रेडी होगा, इस टाइप से बनाइए। अब इसे आप ब्लाउज में नॉर्मल स्लीव्स को अटैच करते हैं, उसी टाइप से अटैच कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, आपको कैसा लगा यह sleeves designs, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। Thanks for.